नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड यदि आप चाहते हैं आपका फेस हमेशा चमकता रहे, आपके फेस पर ऐसी खूबसूरती रहे कि सब लोग आपके फेस को देखकर आपके चेहरे से नज़र नहीं हटाएं, आपका फेस शीशे के जैसा बेदाग रहे, जैसे आपके फेस पे सुंदरता बचपन में थी उस तरह की सुंदरता आपके फेस पर अब आ जाए, तो फ्रेंड यह वीडियो आपके लिए ही है। पूरा वीडियो देखना, छोटा सा वीडियो है क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी इंपॉर्टेंट रेमेडी के बारे में बताऊंगा कि फ्रेंड आपको इसको लगाने के बाद मज़ा ही आ जाएगा। फ्रेंड यदि आपने हफ्ते में इसको एक दो बार ही लगा लिया तो फिर यकीन मानना आप इसको हमेशा के लिए भूल नहीं पाएंगे, क्योंकि इस रेमेडी के इतने फ़ायदे हैं, इतने फ़ायदे हैं, फिर चाहे आप लड़का हो या फिर लड़की हो, कोई भी इसको लगा सकता है, किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। यदि चैनल पर नए हैं तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर ही कर देना। चलिए फ्रेंड अब मैं आपको एक एक बात को बताता हूं, इसको किस तरीके से लगाना है, कब लगाना है और इसके क्या-क्या बेनिफिट हैं। देखिए फ्रेंड कुछ भी खास आपको करने की ज़रूरत नहीं है, आपको ना ही ज़्यादा पैसे खर्च करने हैं और ना ही आपको इसको ज़्यादा टाइम लगा के रखना है। देखिए फ्रेंड आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहली चीज़, आपको विटामिन ई के कैप्सूल अपने पास हमेशा रखना है, क्योंकि विटामिन ई के कैप्सूल ये हमारी बॉडी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होते हैं और बालों के लिए भी होते हैं। आपको सिर्फ और सिर्फ एक विटामिन ई कैप्सूल को काट कर उसका जो ऑयल रहता है एक छोटी सी कटोरी में निकाल लीजिए। ठीक है फ्रेंड। फिर फ्रेंड इसके बाद आपको बादाम का ऑयल निकालना है आधी चम्मच, आधी चम्मच समझ लेना फ्रेंड, दो चार बूंदें बस। और फिर इसको निकालने के बाद aloe vera gel, aloe vera gel का ट्यूब मार्केट से ले आइए, नहीं तो फ्रेंड आपके पास यदि ताज़ा एलोवेरा है तो फ्रेंड उससे बेस्ट कोई और चीज़ नहीं है। ताज़ा एलोवेरा जेल आप करीब एक, एक छोटी चम्मच निकाल लीजिए। तीनों चीज़ों को अपने हाथ की छोटी उंगली से अच्छी तरह से मिक्स कर लेना। मिक्स करने के बाद पाँच मिनट उसको उसी जगह पे खुला छोड़ देना। फिर आप अपना फेस ताज़े पानी से धोइए और सूती के कपड़े से दबा दबा कर अपने फेस को अच्छी तरीके से पोंछ लीजिए। जब आपका फेस पूरा तरीके से सूख गया हो फिर आपको फ्रेंड इसको रात के टाइम करना है। रात के टाइम कर लीजिए।
फिर रात के टाइम करने के बाद ना तो फिर आप अपने फेस पर कोई क्रीम लगाइए, ना ही साबुन से अपना फेस धोइए, ना ही फेस वॉश से अपना फेस धोइए, कुछ भी नहीं करना है। कुल मिला के आपको इस मिश्रण को लगा के सो जाना है या फिर आप जो काम करना चाहें कुछ भी कर सकते हैं। फिर दूसरी चीज़ आपको अपने फेस पर नहीं लगानी है। मिक्स करने के बाद यह पूरा मिश्रण आप अपने हाथ पर निकाल लीजिए और दोनों हाथों पर मलते हुए पूरे फेस पर लगा लीजिए। करीब तीन या चार मिनट उसी हाथों से आप अपने फेस पर मसाज करते रहिए। पाँच या चार मिनट मसाज करने के बाद फिर आप कोई भी काम में लग जाइए या फिर आप सो जाइए, जो आपको अच्छा लगे आप वह करिए। और सुबह उठने के बाद अपना फेस धो लेना। धोने के बाद आप हफ्ते में एक बार कर लें, दो बार कर लें, जितना भी आपको हो सके आप कर सकते हैं। आपके फेस पर ऐसी सुंदरता दिखेगी जो कि आपके बचपन में थी। हर तरह की प्रॉब्लम आपके फेस से दूर रहेंगी। आंखों के नीचे नीचे जो काले काले निशान आ जाते हैं वो भी गायब हो जाएंगे। इतनी खास रेमेडी है फ्रेंड यह, इसको छोटे में मत लेना। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताना और इसके रिजल्ट आपको दो तीन दिन के अंदर ही देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।